हेलो बच्चो, वेलकम तो मेगा मेंड का एडमी, बच्चो हम ये पार्ट नूमर 25 लेकर के आए हैं और इस पार्ट में हम बच्चो क्या करेंगा, हमें 3 पॉइंट जो दिये गए हैं उनसे हमें कहेगा कि कॉलिनियर पॉइंट्स हैं कितना निकालेंगे, इक्वल टू जीरो निकाल देंगे चुकि कॉलिनियर हैं, तो जीरो की इक्वल होगा ही तो जीरो की इक्वल लेकर के चलेंगे, तो फिर क्या करना होगा उसमें पॉइंट में कोई कमी रहे गई होगी इसका मतलब जो कि lambda की रूप में दी गई है तो lambda की रूप में जो कमी दी है यानि lambda की value है वो हमें निकालना होगा ठीक है तो इसको equal to बच्चो हमने delta के sorry 0 की equal to ले लिया तो हमें बस यह sol करना हमें क्या करना होगा इसको sol करके ज्यादा ज्यादा 0 बने तो हम यहां से इसको सब्टाइड करें, इसको सब्टाइड करते हैं, तो बच्छों इसको सब्टाइड करना मतलब क्या हमने किया, R2 से R1 को सब्टाइड किया, चेंज कहां कर दें, R2 पे कर दें, इसी तरह से मैंने R3 से R2 को सब्टाइड कर दिया, चेंज कहा करना है R3 पे तो पुच्छों यह हमने ऑपरेशन जब लगाए था हमें क्या मिलेगा 2 लिखा हुआ है और माइनस 3 मैंने कि फर्स्ट रो जैसी थी वैसी मैंने लिख लिए अब सेकेंड डो से ही तो चेंज होगा सेकेंड डो से तो से केंड डो में क्या ऐसे बच्छों क्या करना होगा जीरो से लेम्डा सब्टेट किया तो माइनस का लेम्डा हो जाएगा ठीक है बच्छों लेम्डा लिखा ठीक है लेम्डा मायनस टू जिसका particular गाँ तो फाइब में तो फाइब मायनस तू और कहा मिलेगा मैनस थो लेम्डा मैनस का और मायनस के फारवुलर की ह purchase हो जाएगा प्लस का टू लेम्डा ठीक है और सब किसकी इक्वाँ टू बच्चो जीरो इक हो जाएेगा तो यहाँ पही क्यां मिलना five lambda और कितना माइनस की सबाएन विडियो को लाइक करते ये कमेंट जærूर करिए गयेक टीक है शेर करेंच्ट चैनल को सबस्क्राइब करिए ज्यदा ज्यदा सब्सक्राइबर आने पर हम आपके सामने लाइव आपके आपको पढ़ाएंगे ठीक है आपको और अच्छे सोन में आएगा नेक्स मिलते बच्छो थैंक्यू